कोई इंसान अपने जीवन के बहुतिक, आध्यात्मिक या किसी भी आयाम में कितनी दूर जाएगा, ये मूल रूप से इस पर निर्भर करता है क्यों उसमें कितनी उर्जा भरी हुई है. हाँ, बहुत से लोगों में धेर सारी उर्जा है, मगर उनके अंदर इस उर्जा को एक तरह की व्यक्तिगत शक्ती में रुपांत्रित करने का ग्यान या जरूरी प्रनालिया नहीं है. शक्ती किसी और के बारे में नहीं होती, शक्ती आपके बारे में होती है. आपकी शक्ति की संभावनाएं आपके जीवन की तीवरता और गहराई को तै करती हैं और ये भी तै करती हैं कि आप अपने जीवन में जिस छेत्र में काम करना चाहते हैं उसमें कितने प्रभावी होंगे अगर आपको ये शक्ति चाहिए तो आपको अपनी उर्जा का इस्तमाल बुद्धिमानी से करना होगा उर्जा को शक्ति के रूप में कठा किया जा सकता है जरूरी ज्यान और जरूरी साधनों की मदद से वरना बस अंधहीन विचारों, अंधहीन प्रतिक्रियाओं और चिंताओं से उर्जा को नश्ट किया जा सकता है मैं चाहता हूँ कि आप अपने धैनिक जीवन को ध्यान से देखें एक सरल सी चीज़ बस मान लीजिए, दिन में आप कितने शब्द बोलते हैं आप कभी गिनते नहीं ओ, आपको ऐसा करना चाहिए आपको गिनने चाहिए कल एक अनुमान लगाईए कि सुबह से रात तक आप कितने शब्द बोलते हैं परसो उसे 50 प्रतिशत तक कम कर दीजे और वही चीजे कहिए आप लोगों से समवाद खत्म नहीं कर रहे है आप अभी समवाद कर रहे है मगर 50 प्रतिशत कम शब्दों के साथ आपकी भाशा कौशल निश्चित रूप से बढ़ जाएगी और आप देखेंगे कि आपके अंदर काफी व्यक्तिगत शक्ति विक्सित होगी देखिए इस बात के वैज्ञानिक प्रमान है कि अभी जब आप यहां आराम की स्थिती में बैठे हैं आपकी कम से कम 20 प्रतिशत उर्जा आपके दिमाग में खर्च हो रही है अगर आप अपने दिमाग का बिना वज़े अस्थिर होना और हर समय पागल की तरह कूदते रहना कम कर दें अगर वो इस्थिर रहना सीख ले और सिर्फ वही करे जो ज़रूरी है तो जबरदस्थ व्यक्तिगत शक्ति पैदा होगी आप अभी अपने मन के साथ ऐसा नहीं कर सकते अगर आप उसे रोकने की कोशिश करेंगे तो वो और भी पागल हो जाएगा कम से कम अपने शरीर के साथ ऐसा करें अपने शब्दों और अपनी शारेरिक गतिविधी को 50% तक कम करें अगर आप इसे देखना चाते हैं तो इसे देखें उसे देखना चाते हैं उसे देखें ऐसे से मत कीजिए अगर आप अपने शरीर और शब्दों के साथ ऐसा करते हैं तो ये धीरे-धीरे आपके मन में भी प्रकट होने लगेगा वो अनावश्यक चीज़े नहीं करेगा जब आप गैर जरूरी चीज़े नहीं करते तो आपके अंदर जो उर्जा है वो धीरे-धीरे खुद को संभावनाओं से भरी शक्ती में बदल देती है तो इसे विक्सित करने के लिए जो आसन आप कर रहे हैं जो सूर्य नमस्कार आप करते हैं अगर आप कर रहे हैं या जो भी दूसरी क्रियाएं और बाकी चीज़ें आप करते हैं वो मुख्य रूप से इस शक्ती को बढ़ाने के लिए है इसे अनावश्यक कार्य में नस्ट नहीं करना चाहिए फिलाल आप अपने मन में आने वले विचारों की संख्या को कम नहीं कर सकते उसे भी किया जा सकता है अगर आप बस अपने अंदर एक स्पंदन लाएं एक सरल मंत्र जब ये पागल हो रहा हो बस कुछ समय तक इसका जाप करें एक तरह का स्पंदन पैदा करें आप देखेंगे कि उससे जबर्दस्त व्यक्तिकत शक्ती पैदा होगी अपने अंदर इस शक्ती के बिना आप जीवन के आयामों को पार नहीं कर पाएंगे जीवन अभी अधिकांश लोगों के लिए चैतन ने बस एक ग्रंधों का वाक्य है ये उनके जीवन में एक जीवन्त अनुभव नहीं है अगर उसे एक जीवन्त अनुभव बनना है अगर शृष्टी करता जितनी शक्तिशाली चीज़ को आपके अनुभव में आना है तो आपके अंदर शक्ति की एक भावना होनी चाहिए हमें हमेशा ये समझना चाहिए शक्ति हावी होने के बारे में नहीं होती शक्ति प्रभवशाली होने के बारे में होती है समर्थ बनने के बारे में होती है जब आपमें इस शक्ति की समभावनाएं होती है तब आप इस जीवन से सहजता से गुजरते हैं, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपके समाजे के स्थिती क्या है, आर्थे के स्थिती, बहुते के स्थिती क्या है, आप एक राजा की तरह चलते हैं, क्योंकि आपके भीतर की शक्ति आपको इस तरह चलाती है. झाल झाल